हैलो अबरीबरी तो काफी दिनों बाद में नहीं रेसिपी लेकर आ चुकी है आप लोगों के लिए तो आज बनाने वाले सर्सो का साग इसके आप लोग के साथ में शेयर करें तो यह पंजाबी डिश होती है जिसे मक्की की रूर्टी के साथ खाया जाता है अफकोस आप किड़े और ना जाए इसमें और इसके बाद में हमने 150 ग्रम पालग ले लिया है पालग को भी हमने अच्छी तरह से चेक करके कट कर लिया था और इसे भी वाश कर लिया था अब क्या करेंगे यह दोनों चीजे हमने पर डाल दिया यहां पर दाल देंगे एक कप पानी बहुत हैं अब उच्छी तरह से टायर की तयार है थाम क्या करेंगे इसे हटा लेता हैं यहां पर धाया हैं अब भी रश्रस्पुन फल्ट can you keep兩 Oops of making जो आती है वो हमने आप डाल दिये साथ में डाल देंगे एक टेबल स्पून लेसुन का पेस्ट आप रेडी मेड भी उसकर सकते हैं मैंने आप पेस्ट यूज किया है आप चाहे तो बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं ज़रूरी नहीं यह पेस्ट यूज करना तो चले यह तना पका लेंगे बहुत ज़्यादा इस पासा फिर यहां पेसना फाता है Х보ह कई लेता हुए कर स्ट हां दू血त नहीं करें चल अनने आप करेंगे मुह आप यह पर यह जड़के लेगकर हुट लेक्से घ्रावisz करताया है मृदु बहुत ब्रूधा तो ताकि भी आप लह च अब क्या करेंगे हमने चार से पांच नर टमाटर ले लिए ते और उसे तरह से एकदम ही बारीक काट लिया था यह तो आप उसकी प्यूरी यह पिर पेस्ट तयार कर ले आप दोड़ों ही यूज़ कर सकते हैं यह पर हमने इसे थोड़ी दिर के लिए पका लिया था मीडियम क्या करेंगे आप डाल देते हैं नमक स्वाद अनुसर या फिर हाफ टीस्पून जितना नमक डाल देंगे साथ में चैश्पून प्राइब तर्मरीक यानि कि हल्दी पाउडर जादा नहीं डालेंगे क्योंकि इसका येलो नहीं चाहिए साथ में एक टीस्पून हमने टमाटर को अच्छी तरह से मसाले में पका लेंगे लेगा इसका फ्लेम लो ही रखेंगे और अब यहां पर क्या करेंगे तो एक टेबल स्पून हमने पर दही ले लिया और यह दे डालेंगे दही डालने से बहुत यह अच्छा फ्लेवर राता है लेकिन आपको इबात ध्यान पंजाब के अलावा बहुत रेर जगह पे अवेलेबल होता है मकी काटा तो उसकी जगह आप बाजरे का आटा भी डाल सकते हैं तो चलिए अच्छी तरह से मिक्स कर दिया अब क्या इससे भी थोड़ी तरह और पका लिया था हमने लो फ्लेम पे दो मिनिट के लिए देख सक बाज हमने इसे अच्छी तरह से एक दम मैश करना था भी तरह दो पे निडिया और टीशन करने की बाद इसे पका लेंगे अची ज़रे से मिक्स कर लेंगे तो गी भी अची ज़रे से अंदर मेल्ट हो जाएगा तो चलिए अब हम क्या करेंगे गैस का फ्लेम आफ कर देंगे तो चलिए हमार दो सर्सो का साग है ज़े बंग की तयार अ आपको रेसीपी कैसी लेखी मुझे जरूर बताना है वकी रोटी नहीं तो नॉर्मल रोटी के साथ भी आपकी से खा सकते हैं और मक्की की रोटी की रेसिपी चाहिए तो मुझे कॉमेंट में जरूर बताना, मैं उसका भी वीडियो जरूर डाल दूँगी झाल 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 झाल